25 सेप्टेंबर 2019 थाना सिर्सोन गाओं भावखेडी शिप्पुरी मध्यपरदेश दो चचेरे भाईबेन दस साल का छोटा बहुत प्यारा सा बच्चा अभिन्यास और 12 साल की उसकी प्यारी सी बहन रोशनी दोनों अपने पिता के घर से घर के आएक नाम मात की जोप्री जो उसने सडक के किनारे जो पेड़ हैं वो काट के बनाई उस पेवी वहाँ जो गाउं के लोग हैं उनको एत्राज हो गया कि ये पेड़ क्यों काटा और उसको सीदे सीदे धंकी उसके उन दोनों बच्चे के पिता को के गाउं में रहनों हैं तो धंक सुर है पानी वो जब मिलता था उसे पीने से सरकारी जो हैं नल है जब सारा गाउं पानी भर लियता था उसके बाद उसे पानी मिलता था पानी पे भी जगड़ा उसकी लड़की जब पानी यानि जो उसकी भतीजी है जब वो पानी भनने गई गाउं में तो छोटी सी बारे साल की बच्ची तो उसको मारा और उसको धंकाया और उसको बड़े बत्तमीज और अबदर वैवार से बोला बारे साल की बच्ची के और जो ये इस्तिती है ये बड़ी अजीब सी और घंबीर सी है क्योंकि दोनों ही लोग भारतिया है दोनों की ही सामाजिक इस्तिती सबसे उपर वाली नहीं है जो धमकाने वाला है उसकी सामाजिक इस्तिती मध्यम दरजे की है और जो धमकने वाला है जिसको गाली पड़ रह है दो बात हैं यहां साफ हैं जिसके लिए ये वीडियो बनाने का प्राब्धान आया पहला तो यह है कि आप जो ये वीडियो देखेंगे अब इस वीडियो को ध्यान से देखिए केड़ी गाओं में एक बालमेक समाज के दो बच्चों की हत्तर से कुचल कर हत्यागर दी है आप देख सकते हैं यह मुरत बच्चों के पिता जी पैठे हुए हैं आपकी क्या राय अंकल आप बूल सकते हैं आप कोई रंजस थी आपकी कोई रंजस नहीं थी एक साल पेल की रंजस थी तोड़ी गाई ग्रोस हो जोगा थी पस फिर उसके वाद में क्या हुगा था उसके बाद में जी वादा आगे आज सुपे रही मुर्मोडी गए उदर दुकान दरपका यह बापक यहल महारा है लट्टों से दू-चार बार टोड़ा था मेरे पास बंदुग लेंगे सोपचार ऊकरे काम और नहीं तुझा मांट आफ डॉयों रहना वह नुचाइज भास रमुशा पहले बड़ा विदे चुकर गां आपको बंदूक की दहते हैं और सर्पंच की लाइब में चांब हुगा है और पहले भी बच्चो को अधाया दमकाया जाता था गया है कोई दमकाया ने जाता था बच्छे का यह एक दिन जरू लड़की पानी बन निगेज लड़की जिभूला था यह कुगा मताव गए टांग पकार पशुड़ था हूं कोई आए चाथ देना बहुत है जाती बाद भी आप देख सकते हैं बहुत दी गहों में और यह बेटी के पिता जी आप बोलो आप से कुछ बोला था गया पहले से पहले दमगी देए यह सी और यह वादा पर आपने कोई अब्जेक्शन नहीं अठाया था ने चोटी मोटी वाद नहीं इसका बड़ी हो चुकी है कि आपने अपने बच्चों खोदी हैं इस वीडियो के अंदर जो रोशनी के चाचा और जो अभिनास के पिता हैं वो यह कह रहे हैं कि मेरा एक साल पहले जगड़ा हुआ गाली गलोच हुई है यानि कि गाली गलोच दोनों तरफ से हुई हैं और एक साल इस बात को हो गया है 150 रुपे में काम करना है तो कर 150 रुपे में काम करवाना चायते हैं गाओं के लोग और जो ये वीडियो है इसमें ये बात साफ है जो रोशनी के पिता हैं वो ये कह रहे हैं कि मौड़ी है उठा के ले जाओं यानि जो लड़की है उसको उठा के ले जाओंगा बाद मैं कि किसी के कहने पर उने का गया मार तोंगा ऐसा कहा दूसरी एक statement जो अखवार में है इसको आप देखिए ध्यान से इसमें अरेश्ट होने के बाद में जो अभियुक्त है जो अक्यूज है वो कहता है कि राक्षसों का सर्वनास करने का भगवान से आदेश आया है और मैं सभी राक्षसों का सर्वनास करूंगा ये statement बिल्कुल जोटी और साफ साफ दिखाई देती है कोई छोटा बच्चा भी इसको जान जाएगा क्योंकि अगर राक्षसों का सर्वनास करने का आदेश भगवान ने दिया है तो भगवान स्वयम ही राक्षसों का सर्वनास कर देंगे क्योंकि भगवान तो सर्वसक्तिमान है वो किसी दोयम दर्जे के आदमी से क्यों कहेंगे कि आप भगवान मैं कहता हू कि आप इनका सबका सर्वनास कर दें या उसका सर्वनास करें या ना ना करें यानि भगवान को किसी का सर्वनास करने के लिए किसी को आग्या देने की जरूरत नहीं है भगवान अगर है तो सर्व सकती मान है जैसी आस्था जैसी मानता है और वो कुछ भी कर सकते हैं किसी को कुछ कहने के लिए उन्हें जरूरी नहीं है तो ये statement जूटी है दूसरा ये है कि अगर कुछ सपना आया या मानसी के सिति खराब है या कुछ है जैसा कि बताया जाता है कि वो एक नाटक है ताकि सजासे बच सके तो क्या जो राक्षस है वो छोटे-छोटे बच्चों में दिखाए दिये अगर राक्षसों का सर्वनास करना था तो बड़े राक्षस का सर्वनास करना था अपने साइज के राक्षस का सर्वनास करना था पूरे देस में जितने है निम्दा तो दूसरी statement राक्षस वाली तो बिल्कुल जोटी है वैसे भी राक्षस वाला जो वीडियो है मैंने बनाया है उसमें बताया है कि राक्षस लोग भारत के मूल लिवासी हैं जो रक्षा करने वाले लोग हैं और ये भारत के पैतक लोग हैं और इनी का दावा पूरे भारत पे बनता है मगर जो पहली वाली statement है जो उसमें कहा जा रहा है कि पचास सो रुपे पे काम करनों पड़ेगो और हिसाब सु काम कर यानि कि ये जो रहनों है तो हिसाब सु रह और सो पचास में काम करना नहीं तो माट डालोंगो यानि सो पचास में काम करना हो तो कर नहीं तो माट डालोंगो और रहना हो तो हिसाब सु रहे ये statement बहुत important है ये statement इसलिए important है क्योंकि जाती जो भारत के अंदर चलती है या जाती जो system हेरार की है वो जाती का system तबी तक काम करेगा जब आप एक जाती दूसरे का शोशन करती रहेगी यहाँ जो ये जो शोशन करने वाला है इसका भी शोशन हो रहा है ये भी किसी का शोशित है और ये खुद शोशन कर रहा है यानि ये तो बीच की कड़ी है इसके उपर की कड़ीयां और भी है और ये सबसे नीचे कड़ी में है जो ये अविनास और रोजनी के पिता है तो 150 में काम कराने का जगड़ा है कि खेत में काम करना है तो 150 में काम कर आप अगर वीडियो ध्यान से देखेंगे तो अविनास के पिता के पास में कोई संपत्ती नहीं है मिट्टी खट्टी करके एक दिवारे हैं जिसमें कोई दर्वाजा नहीं है और उपर से एक पेड़ो की छाल है और उपर से एक पनी डाली हुई है दो-तीन बरतन हैं, फटे पुराने से कपड़े हैं, बच्चे बहुत खुश्वत हैं, मगर कोई पढ़ाई का कोई जरिया नहीं है, अक्षर ग्यान का दूर दूर तक पता नहीं है, सलक के किनारे, ऐसी जमीन पर जो सरकारी जमीन हो सकती है, या गाउं की हो सकती है, या ऐसी पड़ी हो सकती है, उस पर जो जोंपड़ी बनी होई है, जमीन का भी कहीं आता पता नहीं है, और अकेला वो घर है, ऐसे में बावा साब ने इस पस्ट कहा है, कि जहां सुरक्षा ना हो, और जहां रोजगार ना हो, जहां इज्जत ना हो, वो जगे तुरन छोड़ देनी चाहिए, कोई संपत्ती है तो उसे बेज देना चाहिए, कोई घर मकान है तो उसे छोड़ देना चाहिए, कोई खेत खली आने तो उसको बेज देना चाहिए, मगर सुरक्षा नहीं है, इज्जत नहीं है, पड़ाई नहीं है, खाना नहीं है, स्वास्त नहीं है, तो उस लोगों ने इस बात को समझा और जो लोग शहरों में आ गए वो लोग स्वच्छत भी हो गए और उनके बच्चे पड़ भी गए आगे वो काम भी कर रहे हैं कुछ के बच्चे विदेशों में जा चुके हैं बाकी मर्टि नेशनल कंपनियों में टककर ले रहे हैं बहुत जय थी कि महां तक उस व्यक्ति तक कोई रोशनी नहीं पहुची यह जानकारी महां तक पहुच जाती अच्छा है कि जितने भी सामारी को फैना हैं जो बावा सामने कहा है कि जहां अकेला है जहां इज्जत नहीं है जहां सुरक्षा नहीं है जहां पैसा नहीं है जहां को तुरंट छोड़ दाना चाहिए क्योंकि जो जाती की जो मानसिक्ता है वो जाती की मानसिक्ता जो इसको शिकार है और जो शिकार कर रहा है उन दोनों को ही पता नहीं है इस केस में जो ये दो लोग हैं ये बहुत बड़ी उम्र के लोग हैं जैसा कि फोटो में दिखाया जा तीवा शोशन करने जैसी मांच सिकता है मगर यहाँ रोशनी के पिता ने और यहाँ जो यह बच्चा है अविनास उसके पिता ने अपना शोशन कराने से मना कर दिया उन्होंने पचास सो रुपे पे काम करने लिय anak साफ मना कर दिया बंदुक की धमक्या भी उनके पास हैं मगर उन्होंने इसको छोटी मोटी बास समझ के छोड़ दिया क्योंकि सौाबी मान बहुत कूट-कूट के पुराना भरा हुआ है यह सौाबी मान ही है जो जिन्दा रखे हुए है मगर थोड़ी सी समझदारी से अगर स्वाभी मान में मिला दिया जाए तो तरक्की बहुत आसान है स्वाभी मान बहुत अच्छा होता है मगर जहां स्वक्षा नहीं है जहां रोजगार नहीं है जहां पढ़ाई नहीं है जहां हैल्थ नहीं है जहां खाना नहीं है उस जगए को छोड़ना स्वाभी मान को और ज़्यादा बढ़ा देगा और आपकी जिंगी को आगे कर देगा 150 रुपे में उनको मजदूर आप अबेलेबल हैं उस गाउं में रहते हैं तो उनकी उम्मीद है कि जाती की वज़े से आप उनका काम करें क्योंकि वो भी जाती की वैसे किसी का काम कर रहे है किसी के पैरों में पड़े रहते हैं जो उनकी बात को आँख बंद करके मानते हैं तो वो उम्मीद करते हैं कि हमारी बात को नीचे की जाती वाला आँख बंद करके माने और जब नीचे की जाती वाला आँख मन करके नहीं मानता तो वो आँख में किरक्री बनता है तब उनको धंगिया थ्रेट और यहां तक की हत्यार मडर भी करने पड़ते हैं जाती के वच्चसवे के कारण जो उनके मन में बच्च्पन से भरा गया है तो जो कसुरवार है वो जाती का भरने वाला है जिसने ये बात भरी कि मुझे राक्षसों का सरुनास करना है उसने ये नहीं बताया कि राक्षस तो यहीं लोग हैं मानने वाले भी और मनने वाले दोनों क्योंकि राक्षस का मतलब रक्षा करने वाले लोग होते हैं जो भारत के रक्षा करने वरे लोग हैं, यह जानकारी कौन देगा, जो उनको मरवा रहा है, जो उनको लडवा रहा है, वो तो कभी नहीं देगा, इसलिए जो मार रहा है, उसको पता नहीं है, इसलिए जो मर रहा है, उनको बहुत तेरी से यह जानकारी पूरे देश में फैल कौन है इस से देश में भायचारा बढ़ेगा और देश बहुत तेजी से तरक्की करेगा जब जानकारी हो जाएगी और जब ग्यान बढ़ जाएगा तो किसी की हिम्मत नहीं होगी कोई किसी के बच्चे को मारे लट से को जो मान्सी रूप से बिमार हो चुका है या जो इस हरकत में आ चुका है या जो किसी का शिकार होके जिसने ये हरकत की है उसने अपना परिवार तो पूरा खतम किया ही है मारने वाले कभी चैंसर नहीं बैठेंगे और बुद्ध का तो एक प्रिटेक्श सिध्धान्त है कि अगर आप कोई कतले करके आते हैं किसी मनुस्य का तो आपके घर में भी आपको कोई नहीं पूछेगा अगर आप कतले करके आते हैं तो घर वाले भी आपसे डरेंगे आपके बच्चे भी आपसे डरेंगे घिरना करेंगे नफरत करेंगे कतल करने वाले को घर में महले में कोई पसंद नहीं करता इसलिए जिनोंने ये मारा है उनकी जिन्गी तो हमेसा के लिए खतम हो गई उनके परिवारों से लोग घिरना करेंगे उनकी जिनकी खतम हो गई बाकी जो वकील कोर्ट कचेरी है वो सब मौज उड़ाएंगे उनकी जेवें भरेंगे वो अलग खेत कलियान बिग जाएंगे वो अलग मिलना मिलाना कुछ नहीं है नुकसान पूरे देश का हो गया और मूल निवासियों का खास तोर से नुकसान हो गया इसलिए जानकारी फैला के इसको रोकिए उसको दंड मिलना चाहिए जिसने अंजाने में या जानकर या मांसिक बीमारी से या जाती के कारण या ग्यानता कारण ये जो अपराद है वो किया है क्योंकि अपराद की सजागर नहीं मिलेगी तो अपराद बढ़ जाएगा मगर इस बात के लिए भी सामाजिक संठनों को पड़े लिखे लोगों को बुद्धी जीवी के देश के तमाम लोगों को पूरे देश को एक परचार परसार करना चाहिए कि जाती का जो सिस्टम है वो सिस्टम ठीक नहीं है इससे भायचारा खतम होता है हम दुनिया में बहुत कमजोर हो गए है पूरी दुनिया हमें गुलाम बनाने पर लगी हुई है सिर्फ इसी कारण से मुठी बर लोग बहार से आते हैं और यहां के जो लोग हैं चूकि वो पहले से दबे कुछले होते हैं इसनिये वो कोई रिपैल नी कर पाते कोई प्रती रोध नी कर पाते उनके मन मरे हुए होते हैं हम दुनिया में टककर नहीं ले पाएंगे इसनिये दो मूर्चों पर लड़ाई लड़नी है पहला तो जो अपराद है अपराद जिसने किया है उसको अंजाम तक पहुँचाना है और दूसरा कि अपराद ना हो सब लोग में भाई चारा बना रहे तो जानकारी बहुत तेरी से फैलानी है कि कैसे जाती काम करती है उस जाती को कैसे खतम किया जासकता है और उसको खतम करने के लिए पूरी ताकस से लगना चाहिए क्योंकि जाती मानसिक रोग है मन से चलती है माइंड से चलती है जाती कहीं फिजी कर नहीं होती है धन्यवाद